हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं daily current affair 9 अगस्त 2022 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो आज का हमारा पहला फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय हथकरघा दिवस का कब आयोजित किया जाता है? तो ये जो किया जाता है ये किया जाता है 7 अगस्त को। तो ऑप्शन सी इसका हमारा राइट आंसर है। अब 7 अगस्त क्यों इंपॉर्टेंट है? 1905 की बात है, 1905 में एक आंदोलन हुआ था, 1905 में बंगाल विभाजन हुआ था। और बंगाल विभाजन का फैसला कब आया था? ये जो फैसला आया था ये आया था 20 जुलाई को। अब 20 जुलाई को जब बंगाल विभाजन का फैसला आया तो इसके बाद में फिर एक मीटिंग हुई कांग्रेस की 7 अगस्त को, और 7 अगस्त को ये फैसला लिया गया कि हम एक आंदोलन करेंगे, बंग भंग विरोधी आंदोलन, और उसी का नाम था स्वदेशी आंदोलन, यानी चीज़ें कैसी हों, स्वदेशी हों। अब स्वदेशी चीज़ों को बोला जाता है मतलब जो अपने हाथ से बने हुए हैं, यानी हथकरघा दिवस। इसीलिए 7 अगस्त को मनाया जाता है हथकरघा दिवस। और जो बंगाल विभाजन का फैसला था ये लागू हुआ था, ये लागू हुआ था 16 अक्टूबर को। तो इसमें 7 अगस्त बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है, तो 7 अगस्त के ही दिन क्या मनाया जाता है, हथकरघा दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, 6 अगस्त 2022 को कौन भारत के 14वें उपराष्ट्रपति चुने गए? तो जगदीप धनखड़। अगर देखा जाए तो ये व्यक्ति वाइज 14वें हैं, लेकिन अगर पद के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो पद के अकॉर्डिंग सोलहवें राष्ट्रपति, सोलहवें उपराष्ट्रपति हैं। पद के अकॉर्डिंग ये सोलहवें हैं और व्यक्ति के अकॉर्डिंग ये 14वें उपराष्ट्रपति हैं। और ये इससे पहले पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे और वहाँ से इन्होंने इस्तीफा देकर उपराष्ट्रपति के इलेक्शन में खड़े हुए थे और अब ये क्या बने हैं, भारत के 14वें उपराष्ट्रपति। और उपराष्ट्रपति का प्रावधान कौन से आर्टिकल में? आर्टिकल 63 और 64 में उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। और आर्टिकल 75 के तहत उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कार्य करेगा। नेक्स्ट है हमारा अगला, हाल ही में किसने 5 दिवसीय उपग्रह संचार अभ्यास स्काईलाइट आयोजित किया है? तो ये भारतीय सेना ने किया है। जो भारतीय सेना के सैटेलाइट हैं यानी उपग्रह जितने भी हैं तो उन सभी के बारे में ट्रेनिंग के लिए एक अभ्यास शुरू करा है, स्काईलाइट अभियान। तो स्काईलाइट का संबंध किससे है? भारतीय सेना से संबंध है। नेक्स्ट है, किस टाइगर रिजर्व में मोदी सर्किट विकसित किया जा रहा है? तो टाइगर रिजर्व कौन सा है? कार्बेट टाइगर रिजर्व, और यह है जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व। अब जिम कार्बेट नेशनल पार्क, तो इसका पुराना नाम था हेली नेशनल पार्क, और हेली नेशनल पार्क जो ये बना था, हेली नेशनल पार्क ये बना था 1936 में। फिर इसका नाम पड़ गया जिम कार्बेट पार्क, और जिम कार्बेट के बाद में अब इसका नया नाम बन गया है रामगंगा नेशनल पार्क। उसका नया नाम हो गया रामगंगा नेशनल पार्क। और यहीं पर क्या बन रहा है, मोदी सर्किट बन रहा है। अब टाइगर की बात आती है तो टाइगर डे कब मनाया जाता है? 29 जुलाई को मनाया जाता है टाइगर डे।
इसके अलावा अगर हम बात करें जो भारत में कुल कितने हैं तो तिरपन टाइगर रिजर्व हैं, जिसमें से तिरपनवा कौन सा है? गुरु घासीदास छत्तीसगढ़ में। इसके अलावा टी मल्टीप्लाई टू अवार्ड किसे मिला है? सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व तमिलनाडु को मिला है। ये भी आपको याद रखना है। और टाइगर प्रोजेक्ट कब शुरू हुआ? 1973 में शुरू हुआ था। नेक्स्ट, अगस्त 2022 को सेबी ने विदेश निवेश को बढ़ावा देने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति गठित की है? तो के वी सुब्रमण्यम की अध्यक्षता में इस समिति का गठन किया गया है। तो ऑप्शन सी इसका हमारा राइट आंसर है। और ये हमारे पूर्व आरबीआई के, अगर देखा जाए भारत के ये पूर्व आर्थिक सलाहकार थे और वर्तमान में भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? वी अनंत नागेश्वरन है। और उर्जित पटेल कौन थे? ये पूर्व हमारे आरबीआई के गवर्नर थे। और राजीव कुमार वर्तमान में भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं। नेक्स्ट है, 4 से 7 अगस्त 2022 को किस देश ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास आयोजित किया है? तो ये चीन ने आयोजित किया है। अब जो ताइवान है, ताइवान कौन से द्वीप पर स्थित है? फार्मोसा द्वीप पर स्थित है। और ताइवान में ही अभी अमेरिका की एक आई थी स्पीकर नैन्सी पेलोसी। अब उनके आने के बाद में चीन और ज़्यादा खफा हो गया और चीन ने अपना क्या करा है? युद्ध अभ्यास करा है। ताइवान के चारों तरफ पांच जगहों पर इसने अपना अभ्यास शुरू करा है। तो चीन ने शुरू करा है ताइवान के पास। नेक्स्ट है, अगस्त 2022 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत के अद्यतन राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान एनडीसी को मंजूरी दी है। अब भारत उत्सर्जन तीव्रता में कम से कम कितने प्रतिशत की कमी के लिए प्रतिबद्ध है? तो भारत अब कम से कम 45% कम उत्सर्जन करेगा। तो मतलब अब कार्बन उत्सर्जन क्यों जिम्मे, क्यों दिक्कत भरा है? क्योंकि इससे होती है ग्लोबल वार्मिंग, और ग्लोबल वार्मिंग यानी वैश्विक तापमान वृद्धि हो रही है कार्बन उत्सर्जन की वजह से। इसीलिए भारत ने क्या करा, हम करेंगे इसे कम। और भारत ने 2070 तक का टारगेट लिया है कि इसे बिल्कुल नेट जीरो कर देगा, कि हमारे जीरो एमिशन होगा, नेट जीरो। अब इस समय वर्तमान में सबसे ज़्यादा कार्बन उत्सर्जन करने वाला देश कौन सा है? वो है चीन। और सबसे कम कौन सा करता है? वो है भूटान। इनके नाम भी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है, 5 से 11 अगस्त 2022 तक कौन सा मंत्रालय बढ़े चलो अभियान आयोजित कर रहा है? तो ये हमारा संस्कृति मंत्रालय आयोजित कर रहा है। और ये जो है हमारा, ये आज जो हमारा आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, 75वीं वर्षगांठ मनाई जा रही है, उसके तहत हर घर तिरंगा अभियान को ही शुरू किया गया, बढ़े चलो अभियान को। तो ये संस्कृति मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में ऑपरेशन यात्री सुरक्षा का शुभारंभ किया है, तो ये रेलवे सुरक्षा बल यानी कि आरपीएफ द्वारा शुरू किया गया है। अब ये ऑपरेशन यात्री सुरक्षा ये भी आरपीएफ का है। इसके अलावा ऑपरेशन आहट जो तस्करी को रोकने के लिए है ये भी आरपीएफ का है। इसके अलावा ऑपरेशन उपलब्ध यानी जो टिकटों की कालाबाजारी है उसे रोकने के लिए रेलवे ने शुरू करा है। ऑपरेशन अमानत जो खोया पाया सामान होता है उसे वापस यात्री तक पहुंचाने के लिए ये भी रेलवे का है। माई सहेली ये भी रेलवे का है। तो ये सभी ऑपरेशन आपको याद रखने, आहट, उपलब्ध, अमानत, माई सहेली और यात्री सुरक्षा, ये सभी रेलवे के हैं। नेक्स्ट है, 7 अगस्त 2022 को कॉमनवेल्थ गेम 2022 में निकहत जरीन ने बॉक्सिंग में महिलाओं के किस किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड मेडल जीता है? तो निखत जरीन ने 48 से 50 किलोग्राम में गोल्ड मेडल जीता है। और निखत जरीन कहाँ की हैं? तो ये हैं तेलंगाना की। और तेलंगाना कब बना था? 2 जून 2014 को बना था। साथ ही हमारे लास्ट वीडियो का सवाल था, 2 अगस्त 2022 को किसे प्रधानमंत्री कार्यालय में निदेशक पद पर नियुक्त किया गया है? तो श्वेता सिंह को नियुक्त किया गया है। और हमारा आज का सवाल है, अगस्त 2022 में कौन विश्व अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप में 2 मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं? तो इसका आंसर आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना है। साथ ही आज की PDF File आप हमारे telegram ग्रुप, Whatsapp Group या डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys.